PDS MH47 में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, बहुत लोगों का सवाल रहता है, मैं जब अपने गाड़ी को फर्स्ट गियर में लगाकर गाड़ी को धीरे-धीरे आगे बढ़ाना चाहता हूं तो गाड़ी आगे नहीं बढ़ता है, या तो बढ़ता ही नहीं है, जब बढ़ता है तो झटके में बढ़ता है, गाड़ी बंद हो जाता है। एक और सवाल है कि सब लोग कहते हैं क्लच का बाइटिंग पॉइंट, बाइटिंग पॉइंट होता क्या है? दोस्तों, आज मैं आपको इस वीडियो के अंदर बाइटिंग पॉइंट के बारे में अच्छे से समझाऊंगा और आपको समझ में आ जाएगा। देखिए, शुरू शुरू में जब मैं भी गाड़ी चलाना सीख रहा था तो दोस्तों मेरे साथ भी ऐसा होता था। जब मैं गाड़ी का क्लच धीरे धीरे छोड़ता था, या तो छोड़ ही नहीं पाता था, गाड़ी बढ़ ही नहीं पाती थी। जब गाड़ी बढ़ती थी मैं क्लच को छोड़ता था तो झटके में गाड़ी आगे बढ़ जाती थी। कभी-कभी गाड़ी बंद हो जाती थी, कभी-कभी झटका दे दे करके गाड़ी आगे बढ़ने लगती थी। दोस्तों, नए ड्राइवर के साथ ऐसा होता है, मेरे साथ भी हुआ है, आप लोगों के साथ भी होता होगा। लेकिन जब आप धीरे-धीरे गाड़ी चलाने लगते हैं रेगुलर, तो आपकी आदत हो जाती है और आप बाइटिंग पॉइंट को समझ जाते हैं और आप अच्छे से गाड़ी आगे बढ़ा पाते हैं। देखिए, मैं आपको एक पहले छोटा सा उदाहरण दूंगा, उसके बाद आपको मैं समझाऊंगा। देखिए, अगर आप कोई भी ठंडी चीज़ पीते हैं तो आप आराम से बिंदास मुंह में लगा लेते हैं और पी लेते हैं, लेकिन उसी जगह पे अगर आपको गर्मा-गर्म दूध दिया जाए तो क्या आप उसी प्रकार से पिएंगे? नहीं पिएंगे, क्योंकि अगर आप झटके में पीते हैं तो आपका मुंह जल जाएगा, क्योंकि दूध गर्म है। तो दोस्तों, आप क्या करते हैं, धीरे-धीरे ग्लास को ले जाते हैं मुंह तक और धीरे-धीरे पीने की कोशिश करते हैं। एक समय ऐसा आता है दूध आपके मुंह में धीरे-धीरे हल्का-हल्का जाने लगता है और गर्म भी नहीं लगता है। वही होता है दोस्तों क्लच का बाइटिंग पॉइंट। जैसे दूध का बाइटिंग पॉइंट है कि धीरे-धीरे आपके मुंह में जाने लगेगा और जलेगा नहीं, उसी प्रकार से क्लच का भी एक बाइटिंग पॉइंट होता है जो आपको समझना है। जब आप गाड़ी फर्स्ट गियर में लगा देते हैं, उसके बाद आप क्लच को धीरे-धीरे छोड़ते हैं। धीरे-धीरे जब आप क्लच को छोड़ते हैं तो एक समय ऐसा आता है कि आपका गाड़ी आगे की तरफ सरकने लगता है धीरे-धीरे। अगर आप ब्रेक पर पैर रखे हैं तो गाड़ी झटका देने लगता है, अगर आप ब्रेक पर पैर नहीं रखे हैं तो गाड़ी धीरे-धीरे सरकने लगता है। उसी को कहते हैं बाइटिंग पॉइंट। जब आप बाइटिंग पॉइंट पे आ जाते हैं तो गाड़ी आपका धीरे-धीरे आगे बढ़ने लगता है। उस समय आपको ब्रेक पर से पैर हटाना है, रेस पर पैर रखना है और आपको धीरे-धीरे पूरा क्लच भी छोड़ना है, हल्का-हल्का रेस देना है। तुरंत आपको पूरा क्लच नहीं छोड़ना है, करीब 10 मीटर या 5 मीटर गाड़ी आगे बढ़ जाए अगर आप नए ड्राइवर हैं, तब आपको गाड़ी का पूरा क्लच छोड़ना है और आपको रेस देना है। तो आपकी गाड़ी झटका भी नहीं देगा, बंद भी नहीं होगा और आराम से आगे बढ़ जाएगा। दोस्तों, यही होता है क्लच का बाइटिंग पॉइंट, जो आपको समझना है। आप धीरे-धीरे प्रैक्टिस करेंगे तो समझ जाएंगे, कोई दिक्कत या परेशानी नहीं होगा। दोस्तों, अगर आपको ये जानकारी अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार हैं और आप मेरे चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। दोस्तों, मेरा तबीयत ख़राब था जिसके लिए मैं वीडियो नहीं बना पाता हूँ।
गला अभी भी ख़राब है, आप देख सकते हो आवाज़ बराबर नहीं आ पा रहा है। अगर आपको आवाज़ सुनने में तकलीफ़ हो रही है तो उसके लिए सॉरी बोलता हूँ, माफ़ करना। तो चलिए मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और जानकारी के साथ। जय हिंद, जय भारत।